मैं अपने हरियान प्रदेश के किसान भाईयों को सुचना दे रहा हूँ कि जैसे अभी खरीफ की फसल इसकी खरीद एक अक्तूबत से शुरू होने जा रही है और इस बार मुख्य रूप से जो फसले खरीदी जाएंगी उसमें बाजरा और धान ये दो मुख्य फसले है बाजरा की खरीद हमने पिछले वर्ष हरे किसान की खरीदने का एक प्रितन भारा रहा है लेकिन धान में ये आया है कि बहुत से ऐसे राजस्थान के लोग बाजरा की अपनी खरीद हर्याना में आके करा जाते हैं कहीं कहीं स्मगलिंग और धेक होने के कारण से उसके उपर काबू नहीं रहा इस बार हमने ये तैय किया है कि हम अपने इस खरीद के माद्यम से जो लाब है वो केवल हरियाना के किसानों को ही देंगे जिन किसानों ने अपने आपको मेरी फसल मेरा बेवरा इसके अंदर रेजिश्टर करा लिया है ऐसे लगबग 2,71,000 किसान है और उनकी जो जमीन है बाजरा की वो 8,55,000 एकड ये सत्यापित होई है ऐसे सब किसानों को हम भावंतर भरपाई के नाते से एक फिक्स अमाउंट जो 600 रुपया प्रती कवंटल होगी उनकी जो उपज है वहां की ओसत उपज के इसाब से गिनी जायेगी और ये जराशी ऐसे सब किसानों को 7 अक्तूबर के आसपास भीज दी जायेगी इस परकार से ये लाब केवल हर्याना के किसानों को मिलेगा इसके अत्रिक इसका लाब और कोई नहीं उठा पाएंगे अभी भी आज के जो रेट हमें जानकारी मिली है लगबक साड़े सोला सो रुपे के आसपास ही रेट सब चल रहे है तो ऐसा करने से किसान को किसी परकार की हानी भी नहीं होगी और हम लोग अपनी जो प्रचेज है बजार में भाव को मेंटेर करने के लिए दो अजनसियां हमारी हर्याना सरकार की होंगी उसके माद्यम से 25% बाजरे की उपज ये स्वम खरीदेंगे ताके भाव न गिरे धान और बाजरा के इलावा खरीफ की जो अन्य फसले हैं मूंग है, मक्का है, अरर है, मूंगफली है, आदी फसले भी यथा समय इनकी MSP के ओपर खरीद की जाएगी बाजरा का विकल्प अगर तिलन और दलन जिन किसानों ने बोई है और अपनी कुल बाजरे की खेती उन्होंने पहले से कम की है तो ऐसे सब किसानों को इस समय 4000 रप्या प्रतिये कड ये भी अलग से दिया जा रहा है किसान भाईयो चाहे वो फसल खरीदने की बात हो चाहे उनके नुक्सान की वर्पाई करने की बात हो इस बार जैसे वर्षा अधिक होने से जिन किसानों की फसल खराब होई है उसके लिए विशेश गिरदावरी भी चल रही है इस गिरदावरी के बाद ऐसे सब किसानों को कंपनी दोरा बीमा अत्वा सरकार के दोरा मुहावज़ा दिया जायेगा इससे किसान निशंत रहे और आगे भी हमेशा किसान के हित में हर्याना सरकार देश में सब प्रदेशों में आगे खड़ी रहेगी ये मैं आपको आश् सें देलादाव